यहाँ पे मैं लेटा हुआ था, देख रहा था नेक्स्ट सर्कल किधर बनने वाला है, उतने में बग्गी की साउंड आई। दो बंदे TEAMUP वाले, दो और बंदे TEAMUP वाले और दो और बंदे TEAMUP वाले, छह बंदे TEAMUP वाले। यहाँ पे भाई मेरा तो जान निकल गया, छह बंदे भाई, जिनमें से मैं एक को मार दिया और दो को लिट किया, तीसरे को नहीं मार पाया, नेट नहीं था। तो हेलो रैंक पुशर्स, क्या हाल चाल? तो कैसी चल रही है आपकी रैंक पुशिंग भाई? I hope कि आप सभी का कॉन्कर हो गया, जिसका नहीं हो गया उसका क्या रैंकिंग चल रही है, क्या पॉइंट है और क्या परेशानी आ रही है मेरे को कमेंट में जरूर बताइएगा। तो बात करते हैं इस गेम प्ले की। इस गेम प्ले में भी मैं यहीं पे अपने फेवरेट प्लेस पे उतरता हूँ। यहाँ पे उतरते ही मेरे को स्केच मिली, बंदा मेरे को तलवार से काटने की कोशिश कर रहा था बट इसको भी आराम से मार दिया। बाहर भी एक और बंदा दिखा, इसको भी स्केच का दो शॉट मारा और गोली खत्म। इसके बाद एसएलआर निकाला, बंदा लेट गया, बंदा मेरे को मार ही देता अगर मैं एसएलआर से वहाँ पे इसको पॉन करके नहीं मारता। फिर मैं यहाँ पे ऊपर आके लूटने लगता हूँ, मेरे को वेक्टर मिली, बाहर देखा, बाहर कोई बंदा नहीं दिखा, ऊपर आ गया, ऊपर मुझे एम फोर मिला, सामने इसको पॉन करके देखा, सामने भी कोई बंदा नहीं दिखा, फिर से एम फोर उठाया। तो भाई यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि आप अगर इग्लू पे उतरते हैं यहाँ पे इवेंट पे तो आपको हाईएस्ट किल ज़्यादा से ज़्यादा कैसे निकलना है। तो सामने बंदा है, उसको स्पॉट किया हल्का सा, फिर मैं सोचा बॉस के, फिर वो अंदर जाने लगा, मैं सोचा वहीं पे बैठा रहेगा। तो पहले से उसको थोड़ा इसको पॉन करके देखता रहा था, तो उसको मार लेता। फिर सामने एक बंदा ये लूट रहा था, पेटी लूट रहा था, इसको भी आराम से मार दिया। तो यहाँ पे आपको उतरना है शांति से। सामने भी एक और बंदा मुझे मारने के लिए बाहर आया, इसको भी आराम से मार दिया। तो यहाँ पे आप उतरिए और शांति से चारों तरफ एक जगह बैठ के देखते रहिए, आपको आराम से किल मिल जाएगा। तो इधर भी एक बंदा है, मैं इधर से पिक किया। तो यहाँ पे मुझे पता था कि ये बंदा इस खिड़की से देखेगा ज़रूर, क्योंकि ये लगभग हर मैच में होता है ऐसा। तो उसको भी आराम से मार दिया। तो यहाँ पे लगभग सभी बंदे ख़त्म हो गए थे। तो मैं सोच रहा था कि चल के लूट लिया जाए और हील वील इकट्ठा कर लिया जाए, क्या पता यहीं पे मेरे को एंड जोन तक सर्वाइव करना पड़ सके। यहाँ पे भाई मैं लूट ही रहा था, उतने में एक बंदे का फुट्स का साउंड आता है, जिसको मैं स्प्रे तो करता हूँ बट वो बॉक्स के पीछे था, उसको डैमेज कुछ भी नहीं होता है। फिर मैं दोबारा फिर दोबारा ये मेरे ऊपर मौली करने का ट्राई कर रही थी और इसको आराम से मार दिया। तो ऐसे नहीं होता ना दिया जी। फिर यहाँ पे तुरंत एक बोट आ गया, बोट को मार के मेरे साथ किल हो गए थे। तो यहाँ पे मेरे पास कुछ व्हीकल नहीं था, तो मैं यहाँ से पैदल चल के शेल्टर आ जाता हूँ। शेल्टर में आने के बाद देखो क्या हुआ भाई, एक बंदे का फुटस्टेप आया और बंदा भी मेरे को दिख गया और मैं यहाँ पे सोच रहा था बस बंदा मेरे को ना देख पाए।
तो सामने बंदा मेरे को नहीं देख पाया और मैं स्पॉट करता हूँ, बंदा मेरे को दिखता है, पावर का यूज किया उसने, इसको भी एक प्यारा सा स्प्रे करके आराम से मार दिया। इसको मारने के बाद यहाँ पे एक और बंदा रहता है जो मेरे को स्पॉट कर लेता है और मैं इधर फाइट वाइट बिल्कुल भी नहीं लेना चाहता था क्योंकि रिकॉल वगैरह सब खत्म हो गया और मैं इधर से उड़ के पीछे आता हूँ। मैं सोचता हूँ इधर से अगर कोई गाड़ी वगैरह मिल जाए तो मैं इधर से तुरंत जोन की तरफ प्रवेश करूँगा, बट यहाँ पे कोई भी व्हीकल नहीं रहता। फिर मैं इधर पे स्कोप ऑन करके देखता हूँ, यहाँ पे एक बग्गी तो दिखती है बट ये उसी बंदे के साइड में रहता है। तो मैं धीरे धीरे इसके क्लोज आता हूँ। क्लोज आने के बाद मैं यहाँ पे स्कोप ऑन करके देख रहा था, मुझे ऐसा लग रहा था, डाउट था कि बंदा कहीं यहीं पे ना हो। मैं थोड़ा सा आगे बढ़ता हूँ, भाई उतने में मेरे ऊपर स्प्रे आता है, मैं तुरंत कवर में आता हूँ। तो ये बंदा देखना कैसे चौड़ मेरे ऊपर रश करेगा। तो मैं यहाँ पे शांति से बैठा था ग्रोजा लेकर, सोचा एक पेन, पेन किलर खा लूँ, उतने में बंदे का साउंड आया और इसको भी एक हेडशॉट और कुछ बॉडी शॉट दे के आराम से मार दिया। तो रोहित ये बंदा मेरे को हैकर लग रहा था क्योंकि ये एक मैच में और आया था और काफ़ी गंदे तरीके से बंदों को मार रहा था। तो यहाँ पे मैं बग्गी उठाता हूँ और जोन, जोन की तरफ प्रवेश करता हूँ और मेरे अब हो गए थे नौ किल। तो मुझे दुनियादारी से कोई मतलब नहीं है, मुझे बस जोन में एंट्री करना है और टॉप टेन निकालना है। तो मैं इधर पे पहले गाड़ी घुमा के देख लेता हूँ, मेरे पीछे कोई बंदा उंदा नहीं है। तो आप भी ऐसे ही किया करिए, पहले अपना जो बैक है उसको क्लियर कर लिया करिए, उसके बाद इस मतलब कि कहीं पे होल्ड किया करिए, क्योंकि घास वास में बंदे भाई कहीं पे भी लोड मतलब लेटे हो सकते हैं। तो मैं इस पत्थर पे अपनी बग्गी लगाता हूँ, तो आप भी बग्गी वग्गी गाड़ी वाड़ी का कवर ऐसे ही लगाया करिए, एक तरफ गाड़ी का कवर मिल जाए और एक तरफ पत्थर का कवर। तो यहीं पे मैं लेटता हूँ शांति से और बंदे बचे थे अब भी पच्चीस बंदे बचे थे। तो मैं सोच रहा था इन बंदों को आराम से मरने देते हैं। मैं थोड़ा स्पॉट करने का भी ट्राई करता हूँ पर बंदे दिखते नहीं। इधर से एक जाती है, गाड़ी जाती है, तो इसको मैं स्प्रे नहीं करता क्योंकि मैं अपना पोजीशन रिवील करना बिल्कुल भी नहीं चाहता। इतना इसको मतलब कि स्प्रे करके मुझे कुछ मिलता भी नहीं। फिर यहाँ पे एक बग्गी जाती है, थोड़ा सा मैं जल्दबाजी कर दिया स्प्रे करने में, नहीं तो इस बंदे को अगर थोड़ा सा बाद में स्प्रे करता, वैसे भी मेरे आगे यहाँ पे पत्थर आ जाता है जिससे मैं थोड़ा सा डिसबैलेंस हो जाता, नहीं तो इसको आराम से मार लेता। तो जोन श्रिंक होने लगा और जोन के साथ मैं भी आगे चलता हूँ। तो आपको स्प्रे तब तक नहीं करना है जब तक कि आप ना देख लें कि आपके चारों तरफ बंदे नहीं हैं, और आप अगर बीच में स्प्रे कर देंगे तो आपकी तरफ बंदों का ध्यान चारों तरफ से चला जाता है, तो उतने में मतलब चारों तरफ से आपको पड़ने लगता है, जो आपके लिए ज़्यादा मुश्किल है। तो मैं इधर आता हूँ और यहाँ देखता हूँ भाई कई सारे बंदे रोटेशन कर रहे होते हैं और मतलब कि कोई रुकने का नाम नहीं ले रहा था, जो भी रुकता उसके ऊपर दूसरा बंदा गाड़ी वाड़ी चढ़ा के मार देता। मैं सोचता हूँ इस पत्थर पर होल्ड कर लूँ, फिर मैं सोचता हूँ भाई यहाँ से तो बहुत बंदे आ रहे हैं, पीछे से भी कोई मार सकता है। फिर मैं आता हूँ इधर आगे और मैं सोच रहा था कि भाई यहीं पे होल्ड करके बंदों को मतलब खड़े होकर थोड़ा स्प्रे वगैरह लिया जाए, क्या पता मैं किसी को गिरा लूँ, बट ये थोड़ा रिस्की है।
भाई इस बंदे को काफ़ी ज़्यादा स्प्रे किया, मतलब कि फिर ये बग्गी वाले बंदे को आराम से मैं मार ही दिया, उसको मैं काफ़ी लीड किया था। उतने में मेरे ऊपर भी स्प्रे पड़, पड़ने लगा। तो यही होता है, आप अगर यहाँ पे खड़े होकर किसी को मारने लगते हैं तो आपके ऊपर भी स्प्रे आने लगता है। बट यहाँ पे मैं बच गया, फिर मैं इधर रुकता हूँ, फिर इसके ऊपर भी दोबारा। भाई इसको भी बहुत ज़्यादा डैमेज कर दिया, बट ये कूप में मैं थोड़ा मार नहीं पाया। फिर सामने बग्गी उसको भी नहीं मार पाया और मेरी गोली यहाँ पे ख़त्म हो गई। मैं सोच रहा था चल के यहाँ पे लूट लिया जाए, जो नीचे एक बंदा मारा था अभी बग्गी वाले को। तो मैं इधर चारों तरफ पहले देख लेता हूँ कहीं पे कोई बंदा वंदा तो नहीं है, मैं वहाँ पे लूटने जाऊँ, खड़ा हूँ और तुरंत मेरे को वहाँ पे फिनिश कर दिया जाए। तो मैं पहले आता हूँ यहाँ पे, डायरेक्ट नहीं जाता, मैं यहाँ पत्थर पे अपनी बग्गी लगाता हूँ, फिर मैं उस पर स्मोक करता हूँ और इधर से चारों तरफ मैं देखता भी हूँ कहीं कोई बंदा मेरे ऊपर ताक लगा के बैठा ना हो, मैं जैसे ही यहाँ से जाऊँ और मैं, मैं, वो मुझे मार दे। फिर मैं अपनी बग्गी उठाता हूँ और तुरंत स्मोक के अंदर घुस जाता हूँ और इसको यहाँ पे मैं लूट ही रहा होता हूँ। उतने में मुझे गाड़ी का साउंड आया, गन में सिक्स एक्स था और रेड डॉट के चक्कर में भाई थोड़ा सा टाइम लग गया और इस बंदे को एक ही हेड शॉट लगा और कुछ बॉडी शॉट लगा, जिससे बंदा मेरे ऊपर गाड़ी चढ़ा के मार दिया। फिर भी यहाँ पे मैं हैशटैग गेट में बता मुझे एक ही इक्कीस का प्लस हुआ और देख लो बंदा कितना ज़्यादा डैमेज था। फिर ये बंदा इधर आके अपने आप अपना किल दूसरे को दे देता है और यहाँ पे भाई वो बंदा दूसरे को मारता है और जो वो बंदा जो है वो जोन में मर जाता है। यहाँ पे सब मर जाते हैं, उसके बाद ये बंदा लास्ट में बचता है। उसके बाद बात करते हैं, ये हमारा दूसरा गेम प्ले है। यहाँ पे मैं स्कूल में आके मेरा यहाँ पे दो किलो ऑलरेडी हो गया था इवेंट वगैरह का। यहाँ पे गाड़ी आती है तो भाई इसको पहले मैं फायर करके इसको वार्न भी करता हूँ कि भाई इधर पे मैं हूँ, यहाँ पे मत रुक, यहाँ से चले जा। फिर ये बंदा इधर से जाता नहीं, तो देखना इस बंदे को मैं दो बार मारता हूँ, ठीक है। एक बार जब मार दूंगा तो दोबारा रिकॉल होके आएगा। तो इसको मैं यहाँ पे मारने के लिए ऊपर आ जाता हूँ क्योंकि ये बंदा काफ़ी ज़्यादा बार बार ऊपर में आ रहा था, तो मुझे समझ में आ गया कि भाई इस बंदे के पास जरूर एकाक ना एकाक रिकॉल होगा। फिर मैं इधर से स्प्रे लेने, लेने का भी ट्राई करता हूँ, बट बंदा नहीं, कुछ नहीं हुआ। फिर यहाँ पे मैं नेट भी फेंकता हूँ, नेट भी लगभग सही जाता है, बट नेट से बंदे का कुछ नहीं हुआ, मे बी वो डैमेज होगा। फिर मैं थोड़ा ऊपर आता हूँ, मैं सोचता हूँ बंदा स्पॉट होगा तो मार दूंगा आराम से, बट बंदा दिखता नहीं। फिर से मैं इधर से नेट कुक करके उसके ऊपर फेंकता हूँ। नेट लगभग एकदम परफेक्ट, फटाफट, बंदे को कुछ भी नहीं हुआ। फिर उसके बाद इधर से मैं डिसाइड करता हूँ भाई मैं नीचे चला जाऊँ और कहीं ये बंदा कुछ मेरे को मार वार ना दे, उसके पास उड़ने वाला भी था। तो मैं नीचे आपके यहाँ पे जैसे ही नीचे आता हूँ बंदा मेरे ऊपर रश कर देता है। मैं यहाँ पे आके शांति पे बैठ जाता हूँ, शांति से बैठ जाता हूँ इधर पे।
तो बंदा जैसे ऊपर आया, देख लो वायरस डेड, इसको आराम से मार दिया। तो मुझे पता था कि भाई इस बंदे के ऊपर, बंदे के पास रिकॉल है, ये दोबारा आएगा, इसलिए मैं इसकी पेटी के पास यहाँ पे शांति से कैंप करके बैठ जाता हूँ। तो ऐसी गलती आप मत किया करिए। बंदा आया यहाँ पे, तो मुझे पता था ये अपनी पेटी लूटने आएगा ही आएगा, और मैं यहाँ पे कैंप करके बैठा रहता हूँ। तो बंदा जैसे आया वायरस डेड, इसको भाई दोबारा से इधर से मार दिया। तो भाई आप ऐसा ना किया करिए, अगर आप किसी कंपाउंड वगैरह में मरे हैं, जैसे मान लीजिए अपार्टमेंट में किसी घर में, और वो सर्कल के अंदर है, तो वहाँ पे मत जाया करिए। अगर आपकी पेटी सर्कल के बाहर है तो उधर जाके लूट सकते हैं, वहाँ पे बंदा होल्ड नहीं किया रहेगा। तो ऐसी गलती आप कभी मत करिएगा, ठीक है। फिर यहाँ पे बग्गी आती है, इसको भी आराम से मार दिया, टू शॉट अभिनव। तो फिर यहाँ पे भाई यहाँ से ज़्यादा दूरी पे जोन नहीं था, तो यहीं पे मैं होल्ड करके बैठा रहता हूँ। उतने में यहाँ पे बग्गी आती है, बग्गी पे दो बंदे, भाई दो और बंदे यहाँ पे, तो भाई मेरा फटके चार हो गया है, और दो और बंदे, मतलब कुल छः बंदे TEAMUP वाले, जिनमें से मैं दो बंदों को भाई लगभग मार ही दिया था। और स्प्रे करने में थोड़ा सा लेट करता हूँ, फिर एक बंदे को मैं फिनिश कर दिया। मेरे पास यहाँ पे नेट वेट नहीं रहता भाई। इधर पे मैं बहुत ज़्यादा डर गया था, बहुत ज़्यादा पैनिक कर गया था। मैं सोच रहा था भाई ये सब के सब बंदे, इनमें से कोई हो ना हो एक हैकर होगा जिसको मेरा पोजीशन पता होगा, और ये छः के छः छः बंदे मतलब TEAMUP करके मेरे को मारने आए हैं। तो मैं यहाँ पे से डिसाइड करता हूँ भाई यहाँ से भागने में ही भलाई है। तो मैं यहाँ पे पावर का यूज़ करता हूँ, मेरे ऊपर कुछ शॉट्स होते हैं, बट मैं इधर से स्किप कर जाता हूँ। फिर मैं आता हूँ अपार्टमेंट में। अपार्टमेंट आने के बाद यहाँ पे मैं स्पॉट कर रहा होता हूँ, उतने में मेरे ऊपर ए डब्ल्यू एम का शॉट आता है, और ये हैशटैग थ्री पे लीडर बोर्ड में, इसको जाके देख लीजिएगा, देख लीजिएगा प्राइम का, मतलब प्राइम नाम है इसका। तो यहाँ पे बंदा डब्ल्यू एम से मेरे को मार देता है, हैशटैग उन्नीस पे मारा, फिर भी मेरे उन्नीस के प्लस हुए। तो भाई ऐसा मत किया करो यार, छः छः सात बंदे कौन रश करता है एक साथ, वो भी TEAMUP करके। ओके, तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।